Hello everyone, welcome back to the Treasure of Knowledge. तो स्टूडेंट्स, आज से हम एक नई सीरीज़ की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसमें हम समझेंगे प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स की grammar. जी हाँ बच्चों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 2011 का MP Board का इंग्लिश का पेपर, जिसका सेक्शन सी यानी कि grammar का पोर्शन आज इस वीडियो के अंदर आपको एक्सप्लेन कराने वाला हूँ। आज से हम एक नई सीरीज़ की शुरुआत कर रहे हैं जिसमें हम लास्ट टेन इयर्स के यानी कि पिछले दस वर्षों के MP Board के इंग्लिश के पेपर की grammar को समझेंगे। वन बाय वन मैं आपको एक एक पेपर को एक्सप्लेन कराता जाऊंगा। हम शुरुआत कर रहे हैं 2011 से। आज हम समझेंगे 2011 का पेपर, इसके बाद 2012 से लेकर मैं आपको 2022 तक के सभी पेपर्स की grammar एक्सप्लेन कराऊंगा। और इस चीज़ की गारंटी है कि अगर आप लास्ट टेन इयर्स के पेपर्स की grammar को अच्छे तरीके से समझ लेते हैं, इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो 2023 में आपका जो इंग्लिश का पेपर होगा उसमें आपकी grammar लगभग इनमें से ही आएगी, इस तरह से ही पूछी जाएगी। Grammar का लेवल यही रहेगा, यानी कि grammar में आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा, पूरे टेन मार्क्स आपके श्योर हो जाएंगे। बस ये कि आप हमारी सारी वीडियोस को वन बाय वन देखते जाइएगा और नोट भी करते जाइएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आज की इस वीडियो में हम समझते हैं 2011 के इंग्लिश के पेपर की grammar. ठीक है, ये हमारा 2011 का बोर्ड पेपर था, ठीक है, MP Board का। डायरेक्टली मैं आपको यहाँ से लेके चलता हूँ सेक्शन सी की तरफ, जो कि हमारा grammar का पोर्शन होता है। तो हम आ चुके हैं बच्चों सेक्शन सी पे, ये हमारा grammar. ठीक है, अब हम प्रैक्टिस करेंगे इसके फ्लैप्स की, क्वेश्चन नंबर सेवन। ठीक है, तो देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Ujjain is declared as blank space holy city. Option हमारे सामने ए एन द। अब देखिए आर्टिकल का एक क्वेश्चन है, आर्टिकल का क्वेश्चन ज़रूर आता है। ये 2011 से मैं शुरुआत कर रहा हूँ तो आपको पता होगा कि आर्टिकल हर साल ज़रूर पूछा जाता है। अब देखिए यहाँ पे होली लिखा हुआ है और आर्टिकल के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि आर्टिकल का यूज़ करने के लिए आपको साउंड देखना होता है, किसी भी वर्ड के फर्स्ट लेटर का साउंड आपको देखना होता है, साउंड के अकॉर्डिंग ही आप आर्टिकल ए और एन को सही यूज़ कर पाते हैं। तो यहाँ पे देखो होली, होली आपको हा का साउंड दे रहे हैं, तो यहाँ पर आप लगा दीजिएगा ए, तो राइट आंसर बनेगा Ujjain is declared as a holy city. ठीक है, ए इसका राइट आंसर है ए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन सेकंड की तरफ। स्टार्टिंग ब्लैंक स्पेस है, the classrooms of this school are well furnished. ठीक है, ऑप्शन हमारे सामने है ईच, एवरी, ऑल। ठीक है, अब देखो भाई इसको पहले समझ लो कि इसका राइट आंसर क्या होगा।
यहाँ पे देखो द क्लास रूम्स लिखा हुआ है। सबसे पहली बात तो यहाँ पे रूम्स लिखा है, रूम नहीं लिखा। और रूम्स क्या होता है? प्लूरल वर्ड होता है, ठीक है। तो रूम्स जो है वो प्लूरल वर्ड है। तो ईच और एवरी का यूज़ हमेशा सिंगुलर वर्ड के साथ होता है, यानी कि ईच और एवरी के बाद हमेशा सिंगुलर नाउन आती है। कौन सी नाउन आती है? सिंगुलर नाउन आती है, और जो हेल्पिंग वर्ब आती है वो भी सिंगुलर ही आती है, ठीक है। ईच और एवरी के साथ सिंगुलर नाउन आता है और सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आती है। तो एक तो ये रूल आप याद रखिए, रूम्स यहाँ पे लिखा हुआ है तो ईच और एवरी तो नहीं आएगा, पहली चीज़ है, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर द लगा हुआ है तो ईच और एवरी के बाद द बिल्कुल नहीं आता है, ईच द नहीं होता है, एवरी द नहीं होता है, ठीक है ना। तो अब ये जो ईच और एवरी है ये ऑप्शन तो हमारे कट गए। अब बचा क्या? आल, जो कि राइट आंसर है, क्योंकि आल के साथ द का यूज़ होता है, ठीक है ना। आल के साथ द का यूज़ होता है, तो राइट आंसर हमारा बनेगा all. All the classrooms of the school are well furnished, ठीक है ना बच्चों, आपको समझ में आ गए ना रूल क्या कहता है, क्योंकि ईच के साथ प्लूरल नाउन नहीं आती है, एवरी के साथ भी नहीं आती है, और ईच और एवरी के बाद दा भी नहीं आता है। मैंने दोनों ही तरीके से आपको एक्सप्लेन करा दिया है, जिससे कि हमारा हंड्रेड परसेंट जो सही आंसर है वो ऑल है, ठीक है। ऑल द क्लासरूम्स होगा बच्चों, ठीक है, ऑल द क्लासरूम होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड की तरफ। He blank space climb on the tree, may should can. तो यहाँ पे देखो कैपेसिटी या एबिलिटी बताने के लिए कैन का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर कोई एडवाइस नहीं दी जा रही है, कोई पॉसिबिलिटी नहीं बताई जा रही है, तो यहाँ पर आपको कैन का यूज़ करना है, ठीक है ना। He can climb on the tree, तो यहाँ पर आपको कैन का यूज़ करना है, ठीक है। मे शुड नहीं आएगा, बिकॉज मे और शुड का यूज़ हम, शुड का यूज़ तो एडवाइस के लिए करते हैं और मे का यूज़ हम करते हैं परमिशन लेने के लिए, परमिशन देने के लिए और पॉसिबिलिटी के लिए, ठीक है। और एबिलिटी या कैपेसिटी के लिए हम कैन का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी एबिलिटी है कि he can climb on the tree, तो यहाँ पर आपको कैन का यूज़ करेंगे। आगे हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ, ठीक है स्टूडेंट्स। आई होप आपको सारे ही आंसर समझ में आ रहे हैं और आपको जो आंसर मैं आपको एक्सप्लेन कराने वाला हूँ हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएंगे। बस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। देखो भाई, स्टार्टिंग में blank space, he works hard, he can not get through the exam, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अब अगर हम यहाँ पे इफ़ का यूज़ करें तो पहले देखो इफ़ का मतलब होता है यदि। अगर हम यहाँ पे यदि लगा दें कि यदि ही वर्क्स हार्ड, यदि वह कठिन परिश्रम करता है, he can not get through the exam, यानी कि वो एग्जाम में पास नहीं हो सकता, तो भाई ऐसा तो नहीं होगा, तो इफ़ तो बिल्कुल भी नहीं आएगा। और बिकॉज तो स्टार्टिंग होती ही नहीं है, बिकॉज का यूज़ करते हैं हम रीज़न बताने के लिए, जैसे कि I did not go to school yesterday because I was ill. तो इस तरह के सेंटेंस में बिकॉज लगाते हैं, जो कि सेंटेंस की स्टार्टिंग में नहीं आता है, सेंटेंस के बीच में आता है। कहाँ आता है? सेंटेंस के बीच में आता है, तो बिकॉज भी ऑप्शन से हट जाएगा। अब बचा हमारा क्या? अनलेस, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। अनलेस ही वर्क्स हार्ड, यदि वह कठिन परिश्रम नहीं करता है, ठीक है ना, यदि वह कठिन परिश्रम नहीं करता है, तो अनलेस का मतलब होता है यदि नहीं, और इसका निगेटिव सेंस निकलता है यदि नहीं तो अनलेस ही वर्क्स हार्ड, यदि वह कठिन परिश्रम नहीं करता है, he can not get through the exam, यानी कि वह एग्जाम में पास नहीं हो सकता है, ठीक है ना। तो राइट आंसर हमारा अनलेस बिल्कुल सही है, ठीक है। राइट आंसर हमारा क्या होगा, अनलेस। तो unless is the right answer. Move करते हैं क्वेश्चन फाइव की तरफ। ये रहा, mother said come inside Mini, it is windy to sit outside, very so too. अब देखो बच्चों, ये जो क्वेश्चन लिया गया है ये हमारी जनरल इंग्लिश से लिया गया है। इससे पहले जो इंग्लिश चलती थी, अब आपकी एन सी ई आर टी की इंग्लिश चल रही है, इंग्लिश चेंज हो चुकी है आपकी, फ्लेमिंगो चल रही है, लेकिन इससे पहले जो इंग्लिश चलती थी उस इंग्लिश में ये चैप्टर था और उसी में से एक सेंटेंस लिया गया है। तो एक तो वो लाइन है और दूसरी लाइन अब यहाँ पे ग्रामेटिकल तरीके से भी देखेंगे तो यहाँ पे ये टू आ रहा है, ठीक है। अब टू किसके साथ आता है भाई, इस टू के बाद आता है, टी डबल ओ टू, ठीक है ना। तो टी डबल ओ टू मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ, यहाँ पे टी डबल ओ टू, यानी कि मदर सेड, मदर ने कहा कम इन साइड मिनी, मिनी अंदर आ जाओ, it is too windy to sit outside, यानी कि बाहर बैठना बहुत ही ज़्यादा हवादार हवा है, बाहर बहुत ज़्यादा हवा चल रही है तो बाहर तुम नहीं बैठ सकती, इसलिए तुम अंदर आ जाओ। तो यहाँ पर ये टू हमने यूज़ कर लिया है, दूसरा टू यहाँ पर दिया था। राइट आंसर हमारा टू होगा। सो नहीं आएगा क्योंकि सो के साथ हम यहाँ पे दैट का यूज़ करते हैं ना, तो वो सो that हम बनाते तो वो एक अलग सेंटेंस बन जाता, लेकिन इसको आप टू से बनाएंगे जो कि राइट आंसर होगा, ठीक है। बस टू आपको लगा देना है। आगे बढ़ते हैं सिक्स नंबर का, five people saved by rescue team had was have been. अब देखो बच्चों, सबसे पहले तो इसको यहाँ पे देखो कि ये हमारा एक्टिव है क्या पैसिव है। बाय रेस्क्यू टीम लिखा हुआ है तो यहाँ नहीं, ये क्लियर है कि ये भाई पैसिव वॉइस है। अब पैसिव वॉइस है तो पैसिव वॉइस में फाइव पीपल क्या है, यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं है, ऑब्जेक्ट है। फाइव पीपल क्या है बच्चों, यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट के बाद यहाँ पे देखो वास तो बिल्कुल भी नहीं आएगा because five people plural word है। अब पैसिव वॉइस और पैसिव वॉइस में हेड सिंगल यूज़ नहीं होता, हेड के साथ बीन यूज़ होता तो चल सकता था, तो हेड भी हमारे ऑप्शन से हट गया। अब बचा क्या, have been, जो कि बिल्कुल सुटेबल आंसर है, ऑप्शन है। Five people have been saved by rescue team, यानी कि रेस्क्यू टीम के द्वारा पांच लोगों को बचा लिया गया है, ठीक है। Five people have been saved by rescue team, पांच लोगों को रेस्क्यू टीम के द्वारा बचा लिया गया, तो यहाँ पर राइट आंसर होगा have been, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Do as directed पे आ जाते हैं, ठीक है। अब देखते हैं हम इसके Do as directed. पहला वाला, Mister Verma teaches us English, Mister Verma हमें इंग्लिश पढ़ाते हैं, तो किस में चेंज करना है, पास्ट इंडेफिनिट में चेंज करना है, ठीक है। पास्ट इंडेफिनिट में चेंज कैसे होगा, चलो मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। अब देखो ये हम आ गए फर्स्ट पे। तो देखो पास्ट इंडेफिनेट में हम we to का यूज़ करते हैं, तो टीच की सेकंड फॉर्म क्या लगा दोगे आप, taught, T A U G H T, teach की जगह पर टॉट लगा दीजिए। Mister Verma taught us English, Mister Verma ने हमें इंग्लिश सिखाई, ठीक है। तो टीच की सेकंड फॉर्म टॉट लगा लीजिए, बिकॉज पास्ट इंडेफिनेट में हम we to का यूज़ करते हैं और टीच की सेकंड फॉर्म टॉट होती है। इतनी सी बात है, ठीक है ना, समझ आ रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन सेकंड की तरफ। Guna is not as big as Gwalior, Guna उतना बड़ा नहीं है जितना बड़ा ग्वालियर है। तो करना क्या है, use comparative degree of adjective without changing the meaning. हमें इसको कंपैरेटिव डिग्री में बनाना है और मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए। तो मीनिंग चेंज ना हो और कंपैरेटिव डिग्री में बनाया जाए तो इसके लिए एक ही रूल है कि बाद वाला जो है ऑब्जेक्ट इसको पहले लिखो। तो पहले हम क्या लिख देते हैं, ग्वालियर, हम राइट कर देते हैं ग्वालियर। इसके बाद हम लगाते हैं इज़, और बिग की कंपैरेटिव डिग्री क्या होती है, बिगर, और बिगर के साथ क्या लगेगा, देन। अब पहला वाला क्या बचा, गुना, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं गुना, ठीक है। अब पढ़ो, Gwalior is bigger than Guna, Gwalior Guna से बड़ा है। Gwalior is bigger than Guna, Gwalior Guna से बड़ा है। यही बात तो इन्होंने यहाँ पे बोली थी कि Guna is not as big as Gwalior, Guna उतना बड़ा नहीं जितना बड़ा ग्वालियर है। तो सीधी सी बात है कि ग्वालियर गुना से बड़ा हुआ, ठीक है। इस तरह से हमने इसको कंपैरेटिव डिग्री से बना दिया, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो आगे बढ़ते हैं, जो कि हमारा थर्ड नंबर का है। Mini fed the duck some mashed rice with ink filler, ठीक है। करना क्या है, change the voice, passive voice में चेंज कर रहा है तो पैसिव वॉइस में यहाँ पे देखो कि सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट क्या है, मिनी सब्जेक्ट है, फेड हमारा वर्ब है और द डक हमारा ऑब्जेक्ट है। डक क्या है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो अब इसको पैसिव में चेंज करना है तो पहले आपको चाहिए ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट यहाँ पे हम लिख लेंगे द, द डक। पास्ट की बात है क्योंकि फीड की सेकंड फॉर्म होती है फेड, फीड मतलब होता है खिलाना, एफ डब्ल्यू डी फीड। तो यहाँ पे हम पहले हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे, तो पास्ट में हेल्पिंग वर्ब क्या लगेगी, वॉज लगेगी, द डक वॉज, और यहाँ पर हम वी थ्री यूज़ करेंगे तो जो हमारी फेड रहेगी ना, फेड we to भी होती है वी थ्री भी होती है। द डक वॉज फेड। अब इसके बाद अदर वर्ड में क्या लिख देंगे, ये वाला हम लिख देंगे some, some mashed rice, rice with, with ink filler.
with ink filler. अब इसके बाद हम बाय मिनी ना भी लिखें तो भी चल जाएगा, और अगर हम बाय मिनी लिखना चाहें तो लिख भी सकते हैं, और हम बाय मिनी ना भी लिखें तो भी हमारा आंसर सही हो जाएगा क्योंकि ये अंडरस्टूड है। The duck was fed some maize rice with the ink filler, ऐसा भी हो सकता है, और अगर हम बाय मिनी लिखना चाहें तो बाय मिनी भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से इसको हम पैसिव में चेंज कर देंगे, ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन हमारा फोर्थ नंबर का है। The teachers are in favour of the of this trip, the principal is in favour of this trip. अब यहाँ पे देखो इसको बोथ और एंड से कंबाइन करना है, तो यहाँ पे देखो यहाँ पर द टीचर्स हैं और जब प्रिंसिपल हैं, भाई टीचर्स भी ट्रिप के फेवर में हैं और प्रिंसिपल भी हैं, यानी कि दोनों ही हैं, टीचर और प्रिंसिपल, ये दोनों ही ट्रिप के फेवर में हैं, दोनों ही चाहते हैं कि भाई ट्रिप पर जाया जाए। तो कैसे करोगे, चलो देख लेते हैं। स्टार्टिंग में हम बोथ लगा देते हैं क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट अलग अलग है, तो स्टार्टिंग हम कर देते हैं बोथ से। Both, both the teachers, T E A C H E R S, both the teachers, इसके बाद हम लगाएंगे बीच में and the principal, principal, both the teachers and the principal. अब दो लोग हो गए, प्लूरल बन गए, तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब लग जाएगी अब आर। इसके बाद कॉमन वर्ड क्या है, in, F A V O U R, favour of this trip, ठीक है। Both the teachers and the principal are in favour of this trip. तो हमने पहले बोथ लगाया क्योंकि यहाँ पे दो लोग हैं और दो ही अलग-अलग लोग हैं, ठीक है। तो पहले बोथ लगाया, इसके बाद टीचर्स लिखा, फिर एंड लगाकर हमने प्रिंसिपल लिख के हेल्पिंग वर्ब प्लूरल लगा दी बिकॉज सेंटेंस में दो अलग-अलग लोग हैं, ठीक है। ये राइट आंसर है। अब देखते हैं हम open the door, passive voice में चेंज करना है, तो जब ओपन से स्टार्ट हो रहा है, वी वन से स्टार्ट हो रहा है, तो इसको बना देंगे लेट, पहले आ जाएगा लेट, इसके बाद आएगा the door, let the door be opened, ये इसका पैसिव वॉइस बन गया, let the door be open, ऐसे बनेगा पैसिव वॉइस, ठीक है। वी वन से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ पर आप लेट से स्टार्ट करिए, ठीक है। अब देखते हैं लास्ट वाला, इसको आपको रीअरेंज करना है, तो रीअरेंज करना है तो रीअरेंज करने के लिए देखो भाई यहाँ पे ऑब्जेक्ट पहले दिख रहा है आ लेटर, तो इसको रीअरेंज करोगे, पहले लिखोगे आ लेटर, ठीक है, a letter will be S E N T sent to you, a letter will be sent to you, ठीक है, एक पत्र तुम्हें भेजा जाएगा। A letter will be sent to you, ये एक पैसिव वॉइस है ना, पैसिव वॉइस है ये। A letter will be sent to you, एक पत्र तुम्हें भेजा जाएगा। तो इस तरह से हमने इसको अरेंज कर दिया, एक मीनिंगफुल सेंटेंस बना दिया, ठीक है ना। बस इतना आपको करना था। तो बच्चों ये था हमारा 2011 का MP Board का इंग्लिश का पेपर। कब का? 2011 का MP Board के इंग्लिश के पेपर, जिसकी grammar यानी कि सेक्शन सी मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन करा दिया है। आज से हमने एक नई शुरुआत करी है, जैसा कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में आपको बताया था, जब मैं आपको परीक्षा अध्ययन का मॉडल पेपर का सॉल्यूशन प्रोवाइड करा रहा था, तब मैंने एक बात बोली थी कि अगर आपका सपोर्ट मिलता है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलता है, तो जल्द ही हम previousyearspaper की grammar की सीरीज स्टार्ट करेंगे, जो कि हमने कर दी है। अब बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करो और सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताओ कि आप चाहते हैं कि इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखा जाए, तो बिल्कुल इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखा जाएगा और डेली आपको हर साल के एक पेपर की grammar का सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जाएगा, डिटेल में एक्सप्लेन कराया जाएगा। लेकिन बस इसके लिए मुझे आपका सपोर्ट चाहिए। अब हमारी वीडियो को लाइक करो और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करा करो। और यदि आप हमारे चैनल पर नए नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इससे पहले कि वीडियोस को नहीं देखा है, प्ले लिस्ट में आपको सारी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी। बस grammar का टॉपिक सेलेक्ट कर लीजिएगा, आपको grammar की बहुत सारी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी। वन बाय वन वीडियो को देखते जाइए, सीखते जाइए, प्रैक्टिस करते जाइए, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को भी लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.